अगलो विवर्स वेलकम टू एन टीवी एन टीवी में महांमद शहजाद एक बाद पर आप सब्सक्राइब करता हूं ये जैसा कि आप टाइटल देखी चुके हैं एक एंजी ओ है अधर बाबा सेयद महांमद टाजुत विंग और रहमत अल्द रहें त्रस्ट आप यहां कि य हनसा पूरी गुलाब बाबा स्कूल के पास में जो पुछले बारा सालों से एक बहुत अच्छा कॉस्ट कर रहा है एक अच्छा काम कर रहा है फ्री में वेडिंग का इंतिजाम करते हैं अभी फिलाल लॉक्टाउन और फोड़ासा समय की कमी की वज़े से इस बार सिर्फ सो सव जोड़ों का है तकरिबन जैसा अभी हम बात भी करेंगे एंजियों की अध्यक्ष अध्गुल मजीश साब से और कॉंग्रेस के वरिष्ट रहता है मुहम्मद वसिम नहीं बता है कि सव जोड़ों का हमारा बजट था लेकिन इंट्री हमारे पास कम आई है देखते हैं भी यहां के हाला पर नजर डालते हैं मैं मुहम्मद वसिम आज हजरत बावात ताजुद्दिन अलिया बहुत देशी संस्ता की और से अजीम और शान इस्तेमाई साधी का प्रोग्राम लिया जा रहा है इस संस्ता की जो अध्यक्ष है यह है मुहम्मद साजिस साब जिनोंन आज ये सिलसिला बारवा सालाना जो मनाया जा रहा है जो इस्तेमाई शाधी है ये पहली बार की जारी इसके पहले भी और शाधी कर चुके हैं यहां पर ये बारवा साल है जो साजित भाई इस अंजाम दे रहे हैं साधी का जो अध्यक्ष है यहां के और बहुती दिलों से दिल से बोलो और उसके साथ में इसके पहले भी जो इन्होंने कई जोडों की शादी करवा चुके इस बार भले कम है 16 जोड़े है इन्होंने रिकॉर्ड है कि 23 जोड़े इसके पिछले साल 23 जोडों की शादी उन्होंने किया था यह कोईड के नियम अनुसारी शादी की जा रही है और कोईड के नियम को देखते वे जो प्रशाशन का नियम का पालन किया जा रहा है और जैसे जैसे यहाँ पे निका होते जा रहा है वैसे वैसे हम पबलिक को जो भी उनके साथ में आये हैं उनको जायरीन को बोल रहे हैं कि भी आप लिकलते जाएगे इसके जादा भैतर तो साजिद भाई बताएंगे कि यहां साजिद भाई के तरफ से यहां पर पलंग दिया जा रहा है बिस्तर दिया जा रहा है अलमारी दिया जा रही है और गद्दे वगरे रजाई वगरे भी जा रहे है और कुछ बरतन भी दिय जा रहा है दूलन दूला के साथ में पूर से भी है या फिर आउट ऑफ नागपूर के भी लोग है नागपूर के एत्राप के लोग है और आजुबाजु के जीले के भी लोग है जैसे भंडारा जीला गूंदिया जीला इधर आजुबाजु के भी लोग है यह संस्ता के यह संस्ता के जरिये जो भी प्रोग्राम लिया जाता है यहाँ पर जो भी प्रोग्राम होता है सब सामाजी प्रोग्राम हुआ जाते हैं लोगन इतनी मदद कर रहे है आज शादी को कितना खर्चा आता है मगर आज़ दह से लेके पूरी उन्होंने उनका पूरा इस्तमाल किया गया है और पिछले साल में 23 जोडों की शादी किये थे यह बारा सालों से यह लोग शादी कर रहे है यह संस्ता इतने लोगन को मदद कर रहे है और इस बार भी इन्होंने यह खार्य करम रखा हुआ है और आज मुझे यहां पे बुलाया है मुझे बहुत अक्छा लग रहा है और आज इनको है आछी लोग आपका नाम मुझे मेरा नाम मुहम्मद साजीर है मैं हजरत बाबा ताजुद्धी नवलिया बहुत देश्वा संस्टा का अध्येश हूं यह संस्टा को 12 साल हो गया है यह आप कारे कितनी साल से कर रहे हों यह सम्मेलन यह 12 साल है इसके पहले पर आप शादी कर वा चुके हों कि बारा साल जब होता है जब एक साल से चालू होता है बारा साल तक है ना पहली बार तीन साधी होई पहले साल में दूसरे साल में छे साधी होई उसके बाद में फिर सिल्धा साधी 26 साधी पिछले लॉकडाउन के अंदर मैंने यह आने हमारी संस्टा ने 23 साधी करवाई थ और आज भी बारा जोड़े यह सोला जोड़े जो है यह भी आजू-बाजू के है और बाहर साइट के भी है कहीं के भी उनका पुरूप होना हम पुरूप लेते हैं आधर कारट इलक्तरी भील रासन कारट इसकुल लिविंग साटेपिकिट बारा बारा फोटू उसमें गवा यह सब लेते हैं इसकी फीश होती है तीन अजार एक सव रुपए तीन अजार एक सव रुपए लेते हैं इनसे और उनको कुरान शरीप जानमाच पलंग बिस्तर अलमारी डिनर सट कपड़े कूलर और कोई चिलर सामन जो मिले यह देते हैं और खाने में ऐसा है कि आप जितनी पब्लिक ला स संस्टा करती है यह सब करके देते हैं लोग अगर से यहां पर और भी कोई लोग जुड़ना चाहते हैं और जो भी नहीं शादी करवाने तो इनको आप पते हैं किस तरीकी से यहां पर आप से मिलना पड़ेगा या फिर क्या डॉक्यमेंट लगी यह और इसके बात में और स आप कर देंगा और मैं सहसलामत ने रहूंगा तो फिर मेरे जो पीछे है वह करेंगे अगी तो मेरी यह एक उमाग और मेरे में एक होसला यसा है कि मैं अकेला ही निकल जाता हूं प्लेड भी अकेला ही चिपकाता हूं हर चीज जो भी आए फिर बाद में सम मेरी संस्टा के संस्टा है श्टार्टिंग मैं करता हूं इसका बाद में सब पिर गशादिया करवा देवी तेवी साधी उईटी और वो पिरेड में एक सट दिन तक के गरीबों को खाना खिलाया गया एक सट दिन और कम से कम 300 से 300 से 300 यहां पर आनाच की कीट दिये यह यह आने हमारी संस्ता ने 300 से 300 300 लोगों को घरों में इट भी ऐसी दिये अपुने चावल ग्यूं डाल तूवर की डाल मसूर की डाल मुंकी डाल कपड़े दोने की साबून नाने की साबून सक्कर बेसन रूड याने हर चीज दिये उन्तु जो चीज एक घर परिवार को लगता है चाय की पत्ती से लेके तो शक्कर तक के अईसा ने कि अपने चावल ग्यूं डे दी जैसी गवर्मेंट डेटी है चावल ग्यूं अईसा ने हर चीज दिये जो याने आज उसका खाने का दिल हुआ पोवा तो वह बनाके खाएंगा उसका दिल हुआ हलवा खाने का वह बनाके खाएंगा याने इतना ल पूरी तरीकी से इंसान तरस्त हो चुका था उस टाइम भी आपने लॉक्टाउन में शादी करवाई थे बहुत बड़ी बात हो तो आप इसके बार में बित्ता है हजरत बाबा ताजुदी नवलिया बहुत देशी सेवा संसा के संसापक अध्यक्स मानिनिय मुहमद साजित भाई नो जो बेड़ा उठाया है वो आज ये बारा सालों से लगात्तार ये कारे कर रहे है आज 16 साधी है इसके पिछले साल 23 साधी करवा चुके है लागडाउन का पूरा पालान के साथ में इन्होंने कारे किये और आज भी हो जारी है सिर्फ साधी है नहीं बल्कि खत्ने का भी इंद्याम हर साल किया जाता है और राष्ट्य तेवार बहुत अच्छे तरीके से जिस तरीके से अभी हजरत बावात अजिय अवलिया का जनल दिन मनाए जाता है उसी तर DCS राम नौमी भी ऑख्थ तरीके से मनाए जाता है जो इनके भगतर होते हैं रामन following के जो यहां से रिली निकलती है उनका अच्छी दरीके से समान सम्मान सत्कर के साथ बिदाई करते है और उनका सम्मान करते है सिर्फ धर्म एक मुस्लिम समाज से जुड़ा नहीं है बल्कि सबी धर्म का पालन करते हैं उनका सम्मान करते है यह बहुत बड़ी बात है कि साजीत भाई ने बिला उठाया और हमको एक मौका दिया मैं एक कारे करता हूँ छोड़ा सा उन्達ोंने मुझे अपने साथ साम्मिल किये और मुझे मुझे मौका दिये मैं उनका सुक रहा हुँ, और हमारे आलाा हजरत, filing मुधिय जाया है, जो आज हमारे सर पर हाथ रखे, उनके नेत्रते में जो कार्यों रहा, बहुत सराणिय है, मैं उनको आगे भी इससरी कार्यों होना चाहिए, और करते रहे, मैं उनके साथ जुड़ा हूँ और जुड़ा रहूंगा अभी आगे सोच है कि अभी सिर्फ मुस्लिम समाज के नहीं बलकि दूसरे समाज के लोगों के भी साधी इसके माध्यम से होना चाहिए और पिछले लॉक्ड़ाण नों भी लोग खाने को तरस गय थे हजरा तपक अध्यक माने साजीद भाई ने जो गरीबों को और जो जरूरत मंदों को जो अनाज वितरन किये, कीट वितरन किये, खाने का इंधियाम किये गौर्णमेंट ने तो हाट टेक दी थी, लेकिन उन्होंने अभी तक जारी रखे और आज भी सिर्फ इतना ही नहीं, जिनकी तबेत खराबे, बिमारे, दवापानी की जरोते उन्होंने वो तक पूरा किये, मैं उनका बहुत दिल से सुक्रे आदा करता हूँ और उन्होंने जो मौका दिये मुझे, यहाँ पे अपने साथ सामिल करने के लिए, मैं उनका शुक्रे आदा करता हूँ ताजुद्दीन बाबा, बहुत देशिय स्वा सौंस्ता की ओर से, आगे में मतिमंद और अपंग लोगों के लिए भी एक प्रोजेक्ट जल्दी ही हम सुरू करने जा रहे हैं और इस इस्तिमाई शादी का और ज़्यादा प्रसार प्रसार करके और अधिक से अधिक लोगों को इसमें जोडने का हमारा कारिया है, हमारी योजना है और हम समाज से भी यही अपेक्षा करते हैं कि इस कारिया में वो हमारी सदा मदद करेंगे, शुक्रिया कॉंग्रेस के वरिष्ठ निता नाना भाव बटोले इनके मार्क देशन में ये प्रुग्राम ये एंग्यों ने ये बहतरीन कॉस्ट का आयजन किया है फ्री में शादी कराई जा रही है दुलंदुला को सिर्फ आकर रजिस्ट्रेशन कराना होता है उनके गारजियन को आकर सिर्फ यहां रजिस्ट्रेशन कराना होता है बाकि पूरा खर्चा एंग्यों बियर करती है जो बेसिक चीज़े है वो और महमानों का खाना पूरा और जो एक बेसिक चीज है ती है जो छोटी मटी ज़रूरत की वो भी देते हैं अच्छार नाजगर की करते हैं कि अच्छार की जञा है। मेरा भी फॉर फिल्प फिल्लू केंगा आरे यार आते क्या मेरा में मेरा भाज वह दोश पहे उनके लिए कि पासमें आएंगे ताकि गगा के लिए बटकना न पढ़े महां कि अईच्ने भाजे कि अच्छी और गश्या दोशूक्ट कि अच्छी जुटक दूटक कि अच्छी अच्छी जनकाओ जानी Hank मत जानी अचल